हेलो फ्रेंड्स, एजू रॉकेट चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए IGNOU b.ed entrance exam जो हुआ था उसमें हिंदी के आंसर की। फ्रेंड्स, ये हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ है। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले एक गद्यांश है, सच्चे वीर अपने प्रेम के जोर से लोगों को सदा के लिए बांध देते हैं। वीरता की अभिव्यक्ति कई प्रकार से होती है। कभी लड़ने से, खून बहाने से, तोप तलवार के सामने बलिदान करने से होती है, तो कभी जीवन के गूढ़ तत्व और सत्य की तलाश में बुद्ध जैसे राजा विरक्त होकर वीर हो जाते हैं। वीरता हमेशा निराली और नई होती है। वीरों को बनाने के कारखाने नहीं होते हैं और वो देवदार वृक्ष की तरह बिना किसी के पानी दिए, बिना दूध पिलाए बढ़ते हैं। जीवन के केंद्र में निवास करो और सत्य की चट्टान पर दृढ़ता से खड़े हो जाओ। बाहर की सतह छोड़कर जीवन के अंदर की तहों में पहुंचो, तब नए रंग खिलेंगे। यही वीरता का संदेश है। तो आइए इसके क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला है एक सौ इकसठ, वन सिक्सटी वन। इस गद्यांश के लिए उपयुक्त शीर्षक होगा वो है सच्ची वीरता। 162 वीरता का संदेश क्या है? तो वीरता का संदेश है उद्देश्य के लिए सच्चाई पर चट्टान की तरह अटल रहना। 163 वीर शब्द का विलोम क्या है? तो वीर का विलोम है कायर। 164 बुद्ध जैसे राजा विरक्त कैसे हो जाते हैं? जीवन के गूढ़ तत्व और सत्य की तलाश में बुद्ध जैसे राजा विरक्त होकर वीर हो जाते हैं। वीरों की देवदार वृक्ष से तुलना क्यों की गई है? क्योंकि दोनों ही स्वयं पैदा होते हैं और बिना किसी के पानी पिलाए बढ़ते हैं। म किस वर्ग का अंतिम व्यंजन है? तो प वर्ग का, प फ ब भ म, तो प का अंतिम व्यंजन है। वर्णों के समूह को क्या कहते हैं? वर्णमाला। सप्ताह में कौन सा समास है? तो सप्ताह सात दिनों का समूह होता है जो द्विगु है, जिसमें पहले गिनती और लास्ट में कोई समूह आ रहा है। नेक्स्ट है, मृत्यु प्लस उपरांत में संधि करने पर कौन सा शब्द बनता है? तो वो बनता है मृत्यु उपरांत। तो ऑप्शन वन इसका आएगा, कईयों ने ऑप्शन टू कर रखा है तो फ्रेंड्स वो गलत है। आंख शब्द के शब्द का तत्सम रूप है तो अक्षी का। फूल इनमें से कौन सी संज्ञा है? फूल एक जातिवाचक संज्ञा है। अगर कोई फूल का नाम होता तो वो व्यक्तिवाचक हो जाता, अब ये जातिवाचक है। मैं इनमें से कौन सा पुरुष है? तो मैं उत्तम पुरुष है। किस शब्द में उपसर्ग नहीं है? तो फ्रेंड्स प्रभाव, अपवाद और अनुपस्थित, इन तीनों में उपसर्ग है लेकिन ओढ़ना में नहीं है। अशुद्ध कौन सा है? कलश, कल्याण और शत्रुता बिल्कुल ठीक है, पुण्य अशुद्ध है। इनमें से कौन सा पद अव्ययी भाव समास है? तो अव्ययी प्रतिदिन, जिसमें पहला शब्द अव्यय होता है वो अव्ययी भाव समास होता है।
विनय पत्रिका के रचनाकार, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑलमोस्ट एवरी एग्जाम में हम इसको देख सकते हैं। तो विनय पत्र पत्रिका के रचनाकार तुलसीदास जी हैं। दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को हम संधि कहते हैं। आसमान से बातें करना यानी बहुत ऊंचा होना। जलज किसका पर्यायवाची शब्द है? तो जलज कमल का है। कमल, पंकज, जलज, ये एक ही शब्द के पर्यायवाची हैं। जेते तुम तारे तेते नभ में न तारे हैं में कौन सा अलंकार है? तो फ्रेंड्स इसमें यमक अलंकार है। तो ये हिंदी के प्रश्न थे फ्रेंड्स। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.